प्यारे बच्चों, अब जो है हम पाठ दस करेंगे, ठीक है? पाठ दस और उसका नाम है मौसी का घर। ये मौसी है और ये मौसी के घर आए। गौतम अपनी माता जी के साथ अपनी मौसी के घर गया। ये गौतम है, ये अपनी माता जी के साथ में कहाँ गया बेटे? अपनी मौसी के घर। मौसी कौन होती है? जो आपकी मम्मा होती है, उनकी सिस्टर, ओके? उसकी मौसी जयपुर में रहती थी। उसकी मौसी कहाँ रहती थी? जयपुर। जयपुर कहाँ है? राजस्थान में। गौतम को देखकर उसकी मौसी बहुत खुश हुई। जब गौतम को उसकी मौसी ने देखा ना, गौतम को उसकी मौसी ने, वो बहुत खुश हुई उसे देख के। गौतम ने मौसी के पैर छुए। गौतम ने देखो मौसी के जो हैं फीट टच किए। आप भी जब अपने कोई भी एल्डर्स को देखते हैं तो आप फीट टच करते हैं ना, it's good habit. मौसी ने उसे गले लगा लिया और मौसी ने उसको ऊपर उठा के गले लगा लिया। नौकर गौतम और उसकी माता जी के लिए शरबत लाया। उनके घर में सर्वेंट था, ठीक है, नौकर। वो जो है गौतम और उसकी मम्मा के लिए क्या लाया बेटा? शरबत लाया। गौतम को गर्मी लग रही थी क्योंकि गर्मी का मौसम था, उसको बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी। देखो शरबत पी रहा है गौतम बैठ के। वह तौलिया और कपड़े लेकर नाच नहाने चला गया। वो कपड़े और तौलिया लेके नहाने चला गया। आप भी नहाते हो जब अपने कपड़े लेते हो तौलिया लेते हो ना, टॉवल। गौतम नहाकर आया और मौसी ने उसे पकौड़ी बनाकर खिलाई। गौतम ने नहा नहाने के बाद उसकी मौसी ने उसके लिए गरम गरम पकौड़ी बनाई है। देखो यहाँ पे ये पकौड़ी खा रहा है। अगले दिन गौतम माताजी और मौसी के साथ बाजार गया। अपनी मम्मा के और अपनी मौसी के साथ में कहाँ गया? मार्केट गया, बाजार गया। बाजार की रौनक देखकर वह बहुत खुश हुआ। बाजार में चहल पहल थी, रौनक थी, उसको देख के उसे बहुत अच्छा लगा और उसे वो बहुत खुश हुआ। मौसी ने गौतम को ढेर सारे खिलौने भी दिलवाए। मौसी ने उस उसको जो है गौतम को बहुत सारे टॉयज़ दिलवाए मार्केट से। गौतम को पता ही नहीं चला और मज़े मज़े में नौ दिन बीत गए। गौतम को कुछ नहीं पता चला कि कैसे टाइम निकल गया। वो अपनी मौसी के घर मीन्स नौ दिन रहा। फिर वह अपनी माता जी के साथ अपने घर लौट गया और फिर वो अपनी माताजी के साथ में अपने घर चला गया, लौट गया। प्यारे बच्चों, अब जो है हम इसका अभ्यास कार्य भी करते हैं। नीचे दिए गए शब्दों की सहायता से उत्तर पूरे करो। तो गौतम किसके घर गया? किसके घर गया बेटा गौतम? मौसी के ना? तो पूरा लिखेंगे, गौतम अपनी मौसी के घर गया। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, नौकर ने गौतम को क्या पिलाया? क्या पिलाया था? शरबत। नौकर ने गौतम को शरबत पिलाया। ये इसका उत्तर है, ये प्रश्न है, ये उत्तर है। ग जो है, मौसी ने गौतम को क्या दिलवाया? मौसी ने गौतम को खिलौने दिलवाए, बहुत सारे खिलौने दिलवाए थे ना, टॉयज। सही प्रश्न दो, सही उत्तर पर सही का निशान लगाओ। गौतम मौसी के घर कितने दिन रहा? नौ दिन या दस दिन? वो कितने दिन रहा बेटा? नौ दिन। मौसी ने गौतम को क्या बनाकर खिलाया? क्या बनाया था? पकौड़ी बनाई थी या कचौड़ी? वेरी गुड, पकौड़ी। तो पकौड़ी के सामने सही का निशान लगाएँगे। ग जो है, गौतम को खिलौने किसने दिलवाए? माताजी ने, उसकी मम्मा ने या उसकी मौसी ने? तो उसकी मौसी ने। तो आप यहाँ पे सही का निशान लगाएँगे। नेक्स्ट जो है हमारा नेक्स्ट पेज पे है अंतर जानो। ये अपोजिट वर्ड्स दिए हुए हैं कुछ आपको। दिन का क्या होगा? रात, विलोम शब्द। मोटा, पतला, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे। देखो ये रेड नीचे है, ये ऊपर टेबल के, और ये है काला सफेद। ठीक है प्यारे बच्चों, अब जो है हम पाठ दस, जिसका नाम है मौसी का घर, इसके कठिन शब्द करेंगे, कीवर्ड्स, कठिन शब्द। फर्स्ट वर्ड है हमारा जयपुर। जयपुर, जयपुर जो है वो एक सिटी का नाम है और जो कहाँ पे है? राजस्थान में है। ओके, नेक्स्ट है हमारा सेकंड, खुश। खुश मीन्स हैप्पी, खुश। थर्ड वर्ड है हमारा पैर। पैर मीन्स हमारे लेग। फोर्थ वर्ड है हमारा शरबत। शरबत मीन्स जूस होता है जो मीठा होता है, that is शरबत। फिफ्थ है हमारा गर्मी। गर्मी पता है सबको, समर सीजन। नेक्स्ट सिक्स्थ है हमारा लौट। लौट के लौट के अपने घर को आना, रिटर्न करके अपने होम को आना, that is लौट। सेवेंथ वर्ड है हमारा तौलिया। तौलिया मीन्स टावल। जब हम नहा के आते हैं तो हम टावल से क्या करते हैं? अपने आप को एट्थ वर्ड is पकौड़ी। पकौड़ी जो है मैंने बताया था, सबको टेस्टी टेस्टी लगती है ना, आपकी मम्मा बनाती हैं आपके लिए पकौड़ी, वो होती है पकौड़ी। नाइन्थ वर्ड है हमारा बाजार। बाजार मीन्स मार्केट, बाजार। टेंथ वर्ड है हमारा खिलौने। खिलौने मीन्स टॉयज।